Hello aspirants, this is Zaheer and welcome you back to SSBCrackExams. आज का लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि पिछले कपल ऑफ डेज से हम देख रहे थे न्यूज़ चैनल्स में बहुत ही छाया हुआ था एक बीबीसी का Documentary. दरअसल भारत सरकार ने उस बीबीसी के Documentary को बैन किया हुआ है। तो आप में से कई लोग मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर आप इस पर एक वीडियो बनाइएगा कि दरअसल ये Documentary है क्या, किस चीज़ को डिपिक्ट कर रही थी और इससे related A to Z information आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को एक बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास SSB interview से related full fledge online course available है। हर महीने इसके नए बैचेस स्टार्ट होते हैं, बहुत ही अफोर्डेबल रेट्स में है। अपने फ्रेंड्स के साथ भी इंफॉर्मेशन जरूर शेयर कीजिएगा। तो सबसे पहली बार स्पार्क कहां पर आया? रिसेंटली 17 जनवरी को ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन बीबीसी वालों ने एक एपिसोड रिलीज किया हुआ था द Modi क्वेश्चन नाम का। दरअसल ये दो पार्ट की Documentary है सीरीज, जो कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र Modi जी के उस करियर को ट्रैक कर रही थी कि किस तरीके से BJP में एक आम कार्यकर्ता की तरह वो चढ़ते हैं, बाद में मुख्यमंत्री और फाइनली देश के प्रधानमंत्री भी बनते हैं। कंट्रोवर्सी उस वक्त हुई जब यहाँ पर जो Gujarat riots हुए थे 2002 में, वहां पर जो प्राइम मिनिस्टर Modi जी का जो कंट्रोवर्शियल एस्पेक्ट कई बार हमें देखने को मिला हुआ था। हालांकि प्राइम मिनिस्टर Modi जी ने कई बार इन सभी न्यूज़ को धुतकारा हुआ है और पूरी तरीके से उन्होंने मना भी किया हुआ है। तो बीबीसी ने उसे यहाँ पर पोर्ट्रे करने की कोशिश की हुई है, उसे ट्रेस करने की कोशिश की हुई है। तो पिछले ही हफ्ते ये ओरिजिनली ब्रॉडकास्ट हुआ था यूनाइटेड किंगडम में और बिल्कुल भी पूरी तरीके से वायरल हो जा रहा था ये हर जगह पर। तो भारत सरकार मजबूर हो गई इसे ब्लॉक करने के लिए और यूट्यूब और ट्विटर जैसे प्लेटफॉर्म्स को भी ये ताकीद की गई कि वीडियो को इमीडिएटली निकाल दिया जाए। हम उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ये Documentary है किसके बारे में? तो ये 59 मिनट्स की Documentary है जो कि हाईलाइट करता था स्पेसिफिकली 2002 के Gujarat दंगे। सो रिलीजियस violence बहुत ही ज़्यादा उस टाइम फ्रेम में हुआ था। दरअसल स्पार्क जो थी वो उस वक्त आई हुई थी जब चंद मुसलमानों ने एक ट्रेन गोधरा से आ रही थी दरअसल, तो 59 हिंदू पिलग्रिम जो थे उस ट्रेन में थे, उस ट्रेन को आग लगा दी गई हुई थी और ये पूरा जो जिम्मेदारी थी वो एक कम्युनिटी के ऊपर रखी गई थी उनकी मौत का, जो कि नो डाउट मुस्लिम कम्युनिटी थी। सो बिकॉज ऑफ दैट यहाँ पर आपसी मजहबी रंजिशें बहुत ही ज़्यादा हो चुकी हुई थी और इन रिटर्न कई uh, लोगों की यहाँ पर मारकाट हुई थी। Both the sides lost many of their people और ज़्यादातर यहाँ पर अलेजेडली मुस्लिम कम्युनिटी uh, के लोगों को इस इंसिडेंट का responsible करार रखकर uh, खासकर हज़ार से भी ज़्यादा मुसलमान लोगों को इस violence में मार दिया गया था। और सिंस 1947 के इंडिपेंडेंस जो कि पार्टीशन के रिलीजियस violence के बाद इसे सबसे बड़ा माना जाता है apart from the Babri case. So because of this the documentary was actually controversial. तो दरअसल इस Documentary में क्या-क्या चीज़ें जो है वो ट्रेस करने की कोशिश की हुई थी। एक unpublished रिपोर्ट थी ब्रिटिश Foreign Office की, ठीक है, जो कि उस वक्त की गई थी 2002 आसपास, और वहां पर कहा गया था कि प्राइम मिनिस्टर Modi जी जो कि आज प्राइम मिनिस्टर हैं वो डायरेक्टली responsible हैं उस वक्त एक climate of impunity बनाने के लिए, यानी कि वहां पर एथनिक क्लेंजिंग जो है वो मुसलमान कम्युनिटी की गई थी और कहीं ना कहीं स्टेट जो था वो खामोश था या फिर स्टेट जो था वो कहीं ना कहीं खामोश वांटेडली रह रहा था कि you know लोग जो है वो अपना काम एक दूसरे के साथ करते जाएं। सो because of that इस तरीके के लांछन लगाए हुए थे, तो Documentary बहुत ही कंट्रोवर्शियल बन गई। As usual prime minister Modi ji ने कई बार अपना स्टैंड क्लियर किया हुआ है। उन्होंने इन सभी accusations को रिजेक्ट किया और 2013 में भी एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम जो है वो बिठाई गई थी Supreme Court के पैनल के द्वारा, और वहां पर Supreme Court वालों ने भी यही कहा कि उन्हें prosecute करने के लिए कोई भी सफिशिएंट एविडेंस हमारे पास नहीं है। एंड not just that, कई केसेस अभी भी कोर्ट्स कचहरियों में चल रहे हैं। बेस्ट एग्जांपल आप एहसान जाफरी का केस ले सकते हैं, फिर बिल्किस बानो का रेप केस, ये सभी कहीं ना कहीं 2002 Gujarat riots से ही जुड़े हुए हैं। तो बीसी बीबीसी वालों ने क्या कहा इस Documentary के you know समर्थन में? उन्होंने यही कहा कि Documentary जो है वो uh, हिंदू और मुसलमान जो टेंशन्स हैं इन दोनों के बीच, जो खासकर Gujarat में 2002 में हुए थे, उन्हें हम ट्रेस करने की कोशिश करते हैं। और खासकर प्राइम मिनिस्टर Modi जी का रोल उस वक्त क्या था इन टेंशन्स को लेकर, उनका रिलेशन क्या था इन टेंशन को लेकर, उसके बारे में हम ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ये Documentary जो है वो बहुत ही रिगरसली हमने रिसर्च की हुई है, कई लोगों के साथ, कई विटनेसेस के साथ हमने बात किया, कई लोगों को हमने अप्रोच किया, वाइड रेंज ऑफ ओपिनियंस हमें मिले हुए थे, खासकर BJP में से भी कई इंक्लूडिंग लोगों ने ओपिनियन दिए हुए थे। बाद उसके ही हमने ये Documentary बनाई हुई है, यानी कि उन्होंने अपने Documentary का समर्थन किया हुआ है। भारत सरकार ने बहुत ही स्ट्रांगली इसे ऑब्जेक्ट किया हुआ था और इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी लॉ के तहत चंद इमरजेंसी के पावर्स इस्तेमाल करके उन्होंने इस Documentary को ब्लॉक करवाया। बोथ यूट्यूब और ट्विटर को उन्होंने डिमांड किया कि जो कोई भी कंटेंट इससे रिलेटेड है, इस Documentary से रिलेटेड है, वो पुल डाउन करें अपने प्लेटफॉर्म से। और ल्यूमेन डाटाबेस ये कह रहा है कि लगभग 50 से भी ज़्यादा ट्वीट्स जो इस Documentary से रिलेटेड हैं उन सभी को हटा दिए गए थे, क्योंकि भारत सरकार ने इमरजेंसी के पावर्स इस्तेमाल किए हुए थे IT act के द्वारा। और चंद प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज़ के ट्वीट्स जैसे कि डेरिक ओब्रेन जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, Supreme Court के जाने माने एडवोकेट प्रशांत भूषण और अमेरिकन एक्टर और एक्टिविस्ट जॉन कोसाक के भी ट्वीट्स इसमें डिलीट कर दिए गए हैं। तो सर क्या ये पहली बार है क्या इस तरीके का कोई Documentary या फिर मूवी बैन किया गया है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको चंद कपल ऑफ क्वेश्चंस दूंगा जो कि अर्लियर इंडियन सेंसर बोर्ड ने और भारत सरकार ने बैन करवाए हुए हैं। सबसे पहला बैंडिट क्वीन, सीमा बिस्वास जी हीरोइन थी यहाँ पर मेन लीड, और no doubt award winning Shekhar Kapur साहब ने इसे डायरेक्ट किया हुआ था। तो भारत सरकार ने इसे बैन किया ये कहकर कि ये ऑफेंसिव, वल्गर और इनडिसेंट माना गया है। कोई बहुत से बहुत सारे इसमें सीन्स ऐसे थे जो कि सेक्सुअली एक्सप्लिसिट थे, सेक्सुअल कंटेंट था, न्यूडिटी और हार्श लैंग्वेज का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया था। तो जनवरी 1996 में रिलीज होने के पहले ही इंडियन सेंसर बोर्ड ने इस मूवी को बैन किया हुआ था। दूसरा प्रोमिनेंट एग्जांपल हम दे सकते हैं ब्लैक फ्राइडे, अनुराग कश्यप की ये मूवी है जो कि 1993 बॉम्बे riots केस के बारे में डील करती थी। तो हुसैन जायदी साहब की किताब पर ये लूजली बेस्ड है और इंडियन सेंसर बोर्ड ने भी इसे बैन किया हुआ था ये कहकर कि सबसे पहला तो ये बहुत ही डार्कली कंसीव किया गया और दूसरा बॉम्बे हाई कोर्ट का स्टे ऑर्डर आया हुआ था 2004 में कि वो इस मूवी को बैन करें।
तीसरा इंपॉर्टेंट जो इस तरीके का मूवी बैन किया गया है वो अनफ्रीडम है। तो ये फिल्म डायरेक्ट करने वाले राजकुमार, राज, राज अमृ-, राज अमृत कुमार हैं। तो दरअसल इस मूवी में एक लेस्बियन कपल को शोकेस किया गया है जिन्हें एक टेररिज्म का एंगल भी दिया गया है। तो 2014 में इस स्टोरी को, इस मूवी को बैन किया गया था, लेकिन एज ऑफ नाउ नेटफ्लिक्स में ये अवेलेबल है। परजानिया एक और मूवी है जो कि अवार्ड विनिंग राहुल ढोलाकिया जी ने डायरेक्ट की हुई थी। ये भी दरअसल एक अजहर नाम के लड़के के आसपास ही मूवी घूमती है जो कि Gujarat दंगों में, अ, गुम हो चुका हुआ था। तो नसीरुद्दीन शाह जैसे अवार्ड विनिंग एक्टर्स यहाँ पर हिस्सा बने हुए थे और, अ, भले ही, अ, अवार्ड, अ, परजानिया ने नेशनल अवार्ड जीता हो, लेकिन अनऑफिशियल बैन इस पर लगाया गया था क्योंकि बजरंग दल वालों ने थ्रेटन किया हुआ था थिएटर ओनर्स को कि वो स्क्रीन ना करें। एक और मूवी थी द फाइनल सॉल्यूशन, ये भी Gujarat 2002 के दंगों के आसपास ही जुड़ी हुई थी। राकेश शर्मा जी ने इसे, अ, अ, डायरेक्ट किया हुआ था और यहाँ पर भी सेंसर सर्टिफिकेट वालों ने, सेंसर बोर्ड ने इसे सर्टिफिकेट देने से मना किया हुआ था। और जुलाई 2004 में, अ, सेंसर बोर्ड ने ये कहते हुए इसे बैन किया कि ये प्रम-, अ, कम, ये प्रमोट करता है कम्युनल डिसहार्मोनी को हिंदू और Muslims, अ, ग्रुप्स के बीच, यानी कि हिंदू मुसलमान के बीच कम्युनल डिसहार्मोनी लाने की कोशिश कर रहा है। इंडियाज डॉटर, ये तो हम सभी बेहतर एग्जाम्पल जाते हैं, अ, जानते हैं। 2012 में जो निर्भया का गैंग रेप केस हुआ था उसे डिपिक्ट करते हुए एक ब्रिटिश, अ, डायरेक्टर लेस्ली एडविन, अ, जी ने ये Documentary बनाई हुई थी। भारत सरकार ने उस पर भी बैन लगाया हुआ था। 16 दिसंबर 2012 जो दर्दनाक हादसा निर्भया के साथ हुआ था, किस तरीके से वो अनफोल्ड हुआ और बाद उसके किस तरीके से देश भर में प्रोटेस्ट एरप्ट हुए, उन सभी को इस Documentary में ट्रेस किया गया है। सो, ये थी चंद बातें जो आपको इस वीडियो में जाननी थी। वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी को एक और बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास SSB interview से related full fledge online course available है। हर महीने इसके नए बैचेस स्टार्ट होते हैं। आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी इंफॉर्मेशन जरूर शेयर कीजिएगा। So Warrior 10 is a code which you should use so that you get 10% discount. Meet you in the next lecture. Until then, stay healthy, stay safe. Thank you for watching my video. Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।